नमने उत्तर पर्देश की जब हम बात करें तो विधान सवा के एलेक्शन जब हुए थे तो भारतिय जनता पार्टी ने यूपी की जनता को बहुत सारी उम्निदें उनकी दिल में पैदा की थी भारतिय जनता पार्टी ने कुरप्शन की बात की थी भारतिय जनता पार्टी ने लॉइंड ओर्डर की बात की थी भारतिय जनता पार्टी ने महलाओं की सुरक्षा की बात की थी लेकिन जब से बाजपा की सरकार उतर परदेश में बनी उत्तर परदेश के डूंग को जितनी निराशा हुई है और उस निराशा को देखकर पूरे देश को भी जितनी निराशा हुई उसकी मिसाल कहीं मिल नहीं सकती उत्तर परदेश में सरकार जैसे नाम की कोई चीज़ नहीं उतर परदेश में ला अर्डर नाम की जैसी कोई चीज़ नहीं अगर जिसे वाकिए कहेंगे जंगल राज वो उतर परदेश में कोई भी सुरक्षित नहीं सड़क पे चलने वाला सुरक्षित नहीं है चाहिए वो किसी भी धर्म जाती का वक्ती हो वो सुरक्षित नहीं है महलाई सुरक्षित नहीं है साधारन आदमी सुरक्षित नहीं है लाइंड आर्डर की ऐसी इस्तिती है कि अभी एक पुलीस काफिसर मारा गया और जिसमें अनुमान लगाया गया था शुरू में कि वो भारतिय जन्ता पार्टी के स्वयोगी जो दल है उन्हीं मैंसे कोई था लेकिन आज तक कोई पगड़ा नहीं जाता कभी एक को पगड़ा जाता है कभी दूसरे को पगड़ा जाता है गुंडा राई चल रहा है उतर पर जेश असरी गुंडों को तो कोई पगड़ नहीं रहा है लेकिन मासूम लोगों को कहीं इंकाउंटर के नाम पे और कोई दूसरी दल से उनका संबन्द है इसलिए उनको पगड़ा जा रहा है उन नाओं में जो घटना हुई बलादकार की घटना हुई पगड़ना तो चाहे था बलादकारियों को लेकिन जिसने रिपोर्ट की है उसी पर केस वापस कर दिया और ये भाजपा की स्टेट में ही हो सकता ये किसी और दूसरी स्टेट में ही हो सकता कि जहां जो पीड़ित है उसी पीड़ित के खिलाफ आप सरकार कारवाई करें मुझे पूरा विशास है कि उत्तर परदेश की जंता ने भारत भाजपा का रूप और असली चेहरा राश्रे अस्तर पर भी देखा और राश्रे अस्तर पर भी देखा तो आने वाले समय में वो दुबारा कांगरस को विजए बनाएंगे और कांगरस का शासन दिली में हो और उसके बाद वहाँ भी हो मेरे साथ सीनियर लोग हैं केंद्रिय पुरमंतरी संजी सिंग जी हैं हमारे दूसरे नेता जो चेर्मेन भी रह चुके हैं जनल सेक्टे हैं पुनिया जी पिर पुनिया साब ये भी हैं मफजल साब है सजी आप कुछ बोलना चाहें और फिर बोल दिया काफी है आँ स्टिंग ऑपरेशन पर अरे कुछ तो बोली आप स्टिंग ऑपरेशन अभी भाजपा के मंत्री और उनके अधिकारियों के तालुक में एक स्टिंग ऑपरेशन हुआ है पहले भाजपा दिल्ली में भी लखनों में भी एक भरष्टाचार की बड़ी कहानी सुनाती थी खतम कर देंगे लेकिन आज जो देखने सुनने में आया है उससे पता चलता है कि कितना भरष्टाचार इनकी जड़ जड़ में घुसा हुआ है आज धीरे धीरे भाजपा और इनके सत्ताधारी एक्सपोज हो रहे हैं जनता ने भी ये सारा एक्सपोजर देख लिया है उसी आधार पर इनके दिन खराब होने वाले हैं और देश की जनता के दिन अच्छे आने वाले हैं पार्टी जनता पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश में बनी उन्होंने वाइदे जो किये थे गुंडागर्दी खतम करेंगे आप रादियों को जेल में होंगे या फिर प्रदेश छोड़के उनको भागना पड़ेगा लेकिन हुआ उल्टा जैसा कि अजाद साथ ने बताया और ये इनकी फित्रत है हर जगे के अंदर सरकार में इनकी कारशहली हो या राज्य जहां-जहां इनकी सरकार है उनका हो कभी भी जो भारती जन्ता पार्टी आरसे से जुड़े हुए संगठन के लोग जो अपराद करते हैं जो गहना फेलाके अपरादों में लिप्त होते हैं उनके खिलाब कभी कोई कारवाय नहीं होती उनको हर हालत में बचाने का प्रियास किया जाता है उत्तर प्रदेश में बुलंसर की घटना हो या उन्नाव की घटना हो या और जगह मासूम बच्चियां तक प्रादों में खिलाब कारवाय नहीं होगी जब तक तब तक ये अपरादों होते रहेंगे और इनकी मजबूरी है उन अपरादियों को ये छेड़ेंगे नहीं पुलिस कर्मियों को उनकी तरफ उंगली उठाने तक के हिमत नहीं है झाल झाल